Hello friends, Indian talent YouTube में आपका स्वागत है। बिहार स्टेट पॉवर होल्डिंग कंपनी लिमिटेड में जो रिजल्ट जारी हुआ है उसमें तो धांधली हुई ही है, साथ में जो कटऑफ जारी हुआ है उसमें बहुत बड़ा मिस्टेक हुआ है। ये हमारे पास EVIDENCE है। ये फ्रेंड्स, जब हम पटना जाएंगे, पटना जाएंगे दो जनवरी दो हज़ार उन्नीस को, टाइम दस बजे सारे स्टूडेंट को पटना आना है फ्रेंड्स। और हमारे पास क्या-क्या मुद्दा होना चाहिए, मैं हमारे पास क्या-क्या टॉपिक होना चाहिए इस रिजल्ट को कैंसिल करने का, तो ये मेरे जो पहला हमारे पास टॉपिक है, तो पहला टॉपिक देखते हैं फ्रेंड्स, हमारे पास क्या EVIDENCE है कि रिजल्ट को रद्द किया जाए, क्यों रद्द किया जाए, ये भी क्वेश्चन एराइज होगा फ्रेंड्स। तो सबसे पहले सबको ये मालूम होना चाहिए कि रिजल्ट क्यों रद्द किया जाए। तो सबसे पहली बात कि कि जो कटऑफ जारी हुआ है उसमें जितने भी लिस्ट में जो लोग हैं उनका नाम, नाम जो फीमेल को मेल कर दिया गया है, मेल को फीमेल कर दिया गया है, और जिनका नंबर कम है उसको शॉर्ट लिस्टेड कर दिया गया है फ्रेंड्स। तो वैसे वैसे हम बहुत सारा हम आपको टॉपिक देंगे, उस टॉपिक को देख लीजिएगा, आप भी नोटिफिकेशन खोलिएगा और उस टॉपिक को देख लीजिएगा और अपने मोबाइल में स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा फ्रेंड्स। और इ-, इ-, और साथ में इसका एक कंप्लेंट बना लीजिएगा स्टिक पे या ब-, एक, अ, पेपर शीट पे, और उस पर लिख दीजिएगा कि यहाँ पे ये मिस्टेक हुआ है, कहाँ, बिहार स्टेट पॉवर होल्डिंग कंपनी लिमिटेड में। जब मैंने एनडीटीवी के प्रवक्ता से बात किया तो उन्होंने बताया कि क्या, क्या EVIDENCE है आपके पास, इसके पास इस, इसके विरुद्ध कोई आपके पास EVIDENCE है, तो हमारे पास ये EVIDENCE हमको फ्रेंड्स मिल चुका है। मैंने एनडीटीवी के प्रवक्ता को भेज दिया है और वो दो तारीख को, दो जनवरी को पटना गांधी मैदान में लाइव रिपोर्टिंग करेंगे फ्रेंड्स। तो ये, ये आप, आप लोग भी क्या कीजिए कि एनडीटीवी के प्रवक्ता के पास कॉल कीजिए ताकि उनको मालूम चले कि नहीं ये बात सीरियस है फ्रेंड्स, वो सिर्फ बात को सीरियस नहीं लिए हैं और बोले क्या EVIDENCE है, तो मैंने तो EVIDENCE भेज दिया है। आप भी, अ, अ, जि-, जितने भी कैंडिडेट है वो आप भी सारे लोग कॉल करें एनडीटीवी के प्रवक्ता के पास। तो फ्रेंड्स, तो चलिए देखते हैं फ्रेंड्स क्या धांधली हुई है एग्जाम में, क्या जो कट ऑफ लिस्ट जारी हुआ है इसमें क्या धांधली हुई है, हुआ है। सबसे बड़ा जो इसमें जो कट ऑफ जारी हुआ इसमें सबसे बड़ा मिस्टेक यहाँ पे देख सकते हैं छह सौ, वो यहाँ पे देख सकते हैं छह सौ, यहाँ पे देख, देख लीजिएगा, यहाँ पे रवि रंजन दिया हुआ है, डेट ऑफ बर्थ पाँच जुलाई उन्नीस सौ तिरानवे, फीमेल दिया हुआ है और इनका जो मार्क्स है तैंतालीस पॉइंट नाइन वन और इनको शॉर्ट लिस्ट कर लिया गया है। ये बड़का सबसे बड़ा क्या है मिस्टेक है। और नेक्स्ट दे, देखते हैं स्टूडेंट को जिनका शॉर्ट लिस्ट कर, कर लिया गया। आप ने, नेक्स्ट देख सकते हैं कि इसमें दिया हुआ है सूरज कुमार, जो रो-, ए, ए, सीरियल नंबर नौ सौ इक्यानवे, roll number double two double six seven five nine, Suraj Kumar यहाँ पे है, उसको देख, देख लीजिए यहाँ पे कैटेगरी में फीमेल कर दिया गया है और इनका जो मार्क्स है thirty four point one three, जो कि, ए, बहुत ही कम है एबीसी के लिए और इनको शॉर्ट लिस्टेड कर लिया गया है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो इनका मार्क्स भी कम है और इनको फीमेल कैटेगरी कर लिया गया है। सबसे बड़ा EVIDENCE हमारे पास है कि इनको फीमेल फे-, जो कटअप जो जारी हुआ है इसमें गड़बड़ी हुई है, बहुत ही गड़बड़ी हुई है। और नेक्स्ट देखते हैं फ्रेंड्स और क्या गड़बड़ी हुई है, बहुत सारे गड़बड़ी हुई है। आप, आप देख सकते हैं यहाँ पर भी।
एक हज़ार इक्कीस में double two four eight seven six two में दिया हुआ है पिंटू कुमार, जिनका डेट ऑफ बर्थ क्या है दस अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे है, जो इस, इनको भी फीमेल कर दिया गया है और इनका मार्क्स कितना है thirty three point four three friends. तो यहाँ पर हमारे पास EVIDENCE मिल चुका है फ्रेंड्स, ये हमारे EVIDENCE है और ये इसी EVIDENCE को आपको क्या करना है, एनडीटीवी के या किसी भी नेशनलाइज न्यूज़ के पास भेजिए और यही हमारे पास एक EVIDENCE बचा हुआ है। साथ में ये भी EVIDENCE है कि जो लोग नाइन्टी थ्री लाए हैं, नब्बे लाए हैं, इक्यानवे लाए हैं, बानवे लाए हैं, तिरानवे लाए हैं और उनकी उम्र बाईस साल तेईस साल है और उनसे अधिक उम्र वाले जो स्टूडेंट जो चार साल पाँच साल से तैयारी कर रहे हैं उनका नंबर पचास आ रहा है, छियालीस आ रहा है, ऐसा क्यों हुआ है? और ये जो कॉपी रिजल्ट जारी हुआ है हमारा कॉपी दिखाया जाए फ्रेंड्स। सबसे पहले कॉपी देखने से पहले सबसे पहले हमारी मांग ये रहेगी कि पहले इस रिजल्ट को रद्द करें। अगर रिजल्ट रद्द हो जाएगा तब हम कुछ कर पाएंगे फ्रेंड्स। तो हम देखते हैं कि यहाँ पे हमारा हमारे पास ये EVIDENCE मिल चुका है कि इतनी गड़बड़ी हुई है, इतनी बड़ी मिस्टेक हुई है बिहार स्टेट पावर होल्डिंग कंपनी के तरफ से कि लड़का को लड़की बना दिया गया है और उनको शॉर्ट लिस्टेड कर लिया गया है। और बताइए यहाँ पे क्या होगा, और जो स्टूडेंट्स जिन इन स्टूडेंट की जगह पे जिनका स्टूडेंट्स जिनका नंबर छप्पन है, छप्पन पॉइंट कुछ कुछ है, वो पीछे रह गए हैं शॉर्ट लिस्टेड से, तो उन लोग भी आ सकते थे इन लोगों की जगह पे। और यहाँ पे देख सकते हैं फीमेल का फीमेल का जो कट ऑफ है, आप नोटिफिकेशन देखिएगा तो आपको मालूम चल जाएगा, आठ नंबर सोलह नंबर ये कोई सा कट ऑफ होता है। मान लीजिए इक्वेटेड परसेंट परसेंटाइल ये कट ऑफ जारी किया है जारी किया है, फिर भी आठ नंबर कोई नंबर थोड़ा नहीं होता है। और इसमें सबसे सबसे बड़ी बात है कि जो ninety three percent ninety three percent लाने वाले हैं या नब्बे नब्बे इक्यानवे बानवे तिरानवे जितने भी नंबर लाने वाले हैं, ये जो हाईएस्ट नंबर लाने वाले हैं ये पूरा के पूरा सेटिंग वाले हैं फ्रेंड्स। और जब तक हम इन लोगों को क्या करना होगा, इन जितने भी स्टूडेंट्स हैं इन लोगों को मीडिया के सामने लाना होगा। मीडिया के सामने आएंगे अपने आप बिहार स्टेट पावर होल्डिंग कंपनी का जो पोल है ऑटोमेटिक खुल जाएगा फ्रेंड्स। क्योंकि आप देख सकते हैं कितना गड़बड़ी हुई है, हमारे पास बहुत बड़ा EVIDENCE है। तो यही सारी मुद्दा जब हम पटना जाएंगे तो हमारे पास मुद्दा यही होना चाहिए फ्रेंड्स। नेक्स्ट देखते हैं कि क्या मुद्दा होना चाहिए, उस बात को हम ध्यान देखते हैं। इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, उसके बाद इस EVIDENCE बनाना है। EVIDENCE अगर हमारे पास नहीं रहेगा तो हम लोग कुछ नहीं कर पाएंगे फ्रेंड्स। देखते हैं कि नेक्स्ट मुद्दा क्या है। आप देख सकते हैं यहाँ पे दिया हुआ है फर्स्ट नंबर में राजा विशाल, जिनका डेट ऑफ बर्थ 97 है और वो 93 नंबर्स लाए हैं। ये कैसे पॉसिबल है फ्रेंड्स? ये तो हमें नहीं लगता। इनसे अधिक तेज तेज स्टूडेंट्स जो लोग ITI के टीचर्स हैं और उन लोगों का नंबर 50 नंबर आया है, बावन नंबर आया है, छियालीस नंबर आया है, तीस नंबर आया है, या और ये लोग बाईस साल की उम्र में तिरानवे नंबर कैसे लाए हैं? ये तो यहाँ पे तो कुछ तो गड़बड़ है फ्रेंड्स, हंड्रेड परसेंट गड़बड़ है। और ये, ये इन सारे स्टूडेंट्स को ये जैसे रा, राजा विशाल, प्रभात कुमार, विराट कुमार, ये सब जितने भी स्टूडेंट्स हैं जिनका नंबर हाईएस्ट आया है उनको मीडिया के सामने आना होगा। और जब ये मीडिया के सामने आएंगे तभी ये इनका पोल बिहार स्टेट पावर होल्डिंग कंपनी का पोल खुल पा खुल पाएगा। तो सबसे पहले हम कॉन्टेक्ट कॉन्टेक्ट करने की हम भी कोशिश कर रहे हैं फ्रेंड्स, आप भी कोशिश कीजिए कि राजा विशाल के कॉन्टैक्ट नंबर मिले और वो कहाँ का रहने वाला है फ्रेंड्स। अगर कोई आइडिया है तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। और जब हम पटना जाएंगे तो हमारे पास क्या क्या होना चाहिए, सबसे पहले बात कि जो वीडियो में हम जितने चीज़ बताए हैं वो सारे पॉइंट का आपके पास स्क्रीनशॉट होना चाहिए, पे, पेज उसको प्रिंट करा लीजिएगा और साथ में एक कंप्लेट कंप्लेट बना लीजिएगा पेपर टाइप का और उस पर सारा चीज़ लिख लीजिएगा फ्रेंड्स। साथ में साथ में हम <clears throat> जब हम लोग पटना मिलेंगे गांधी मैदान में तो वहाँ पे डिसाइड करेंगे कि आगे क्या करना है, क्या क्या प्रोसेस करना है। सबसे पहले हमारा टारगेट है पटना आना और इस एग्ज़ाम को कैंसिल करवाना। और दे, देखते हैं फ्रेंड्स और किस मुद्दा पे हम बात करेंगे। यहाँ पे दे, देख लीजिए, सबसे पहले हमारे पास मुद्दा क्या होगा कि बिहार स्टेट पावर होल्डिंग कंपनी लिमिटेड ITI post result सबसे पहले ये रद्द करो। क्यों रद्द करो? पिछले हम वीडियो में आपको पॉइंट दे दिया गया है, मेरे पास EVIDENCE है। इस EVIDENCE के कारण बिहार स्टेट पावर होल्डिंग कंपनी कंपनी लिमिटेड क्या कि ITI पोस्ट को रद्द करना होगा। फिर पुनः फेयर रिजल्ट जारी करो और फिर फेयर रिजल्ट जारी करो करना होगा बिहार स्टेट पावर होल्डिंग कंपनी लिमिटेड को। और साथ में उसमें equated marks plus raw marks जो हमारा एक्चुअल मार्क्स आया है वो भी चाहिए, साथ में कॉपी चाहिए। जिनका क्वालिफाइड मार्क्स नहीं है उनको बाहर करो, जिन लोगों का क्वालिफाइड मार्क्स नहीं है, जैसे कि फीमेल्स में जिनका क्वालिफाइड मार्क्स भी नहीं है उनको बाहर करो। यह हमारा मुद्दा होगा। नब्बे इक्यानवे बानवे तिरानवे मार्क्स लाने वाले को मीडिया के सामने पेश करो, यह हमारा मुद्दा होगा। पता चल जाएगा कितना तेज हैं वे लोग। बाईस ईयर का स्टूडेंट कितना तेज हो सकता है वो तो मीडिया के सामने आते ही मालूम चल जाएगा। नब्बे इक्यानवे बानवे तिरानवे मार्क्स लाने वाले हंड्रेड परसेंट सेटिंग वाले हैं फ्रेंड्स, इनको एक्सपोज करना जरूरी है। अगर एक्सपोज नहीं करेंगे तो बिहार में इसी तरह धांधली होती रहेगी। और नेक्स्ट देखते हैं कि और क्या क्या करना होगा। फ्रेंड्स जब आप पटना आइएगा तो सबसे पहले सारे स्टूडेंट को इकट्ठा होना है। हमने व्हाट्सएप ग्रुप में देखा है कि बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे हैं कि हनुमान मंदिर के पास आइए। हनुमान मंदिर के पास वहाँ पर जगह कहाँ है, वहाँ पर ट्रैफिक इतना रहता है कि वहाँ पर हम नहीं आ सकते हैं। इसलिए सबसे अच्छा जगह क्या है, पटना गांधी मैदान है। वहाँ पर सारे स्टूडेंट्स एकत्रित होंगे दस बजे तक, ग्यारह बजे तक वहाँ पर वेट किया जाएगा जितने भी स्टूडेंट हैं। उसके बाद वहाँ पर डिसाइड करना होगा, जितने भी हमारे बड़े जो हमसे भी जो तेज होंगे, जो हमसे भी अधिक जानकार वाले होंगे, उनसे डिस्कस किया जाएगा कि अब आगे क्या करना है फ्रेंड्स। साथ में वहाँ से पैदल हम लोग निकलेंगे हाई सबसे पहले बिजली ऑफिस के पास, जहाँ पे इसका।
बिहार स्टेट पावर होल्डिंग का मेन ऑफिस है, और वहाँ पे मांग करेंगे, सीएमडी से मांग करेंगे कि रिजल्ट को रद्द करो और हम EVIDENCE देंगे वहाँ पे। उसके बाद वहाँ पे करने के बाद हम तुरंत जाएंगे तेजस्वी यादव जो अपोजिशन लीडर हैं उनके पास जाएंगे और ये मुद्दा को देंगे फ्रेंड्स। उसके बाद वहाँ पर करके हाई कोर्ट जाएंगे फ्रेंड्स, ताकि ये रिजल्ट जल्दी से जल्दी रद्द होगा। रिजल्ट रद्द होगा तभी हमारा काम बन सकता है फ्रेंड्स। तो इसमें घबराने की बात नहीं है। सबसे पहले जितने भी स्टूडेंट हैं सबको पटना 2 जनवरी 2019 को 10 बजे आना जरूरी है फ्रेंड्स। अगर नहीं आते हैं तो आप एक प्रयास बहुत ही अधूरा रह जाएगा, क्योंकि आप आइए चाहे नहीं आइए, मैं तो ज़रूर जाऊंगा फ्रेंड्स। और साथ में और उन सारे एनडीटीवी के प्रवक्ता के पास आप लोग भी कॉल कीजिए, मेल कीजिए। और साथ में ये जो गड़बड़ी हुई है, जितने भी गड़बड़ी हमने आपको बताया, आप नोटिफिकेशन खोलिए, उस नोटिफिकेशन में देखिए कितनी गड़बड़ी हुई है, उस सारी गड़बड़ी को अपने स्नैप में स्क्रीनशॉट ले लीजिए, साथ में उसको प्रिंट कर करवा लीजिए, तब लेके पटना आना है फ्रेंड्स। तो यही हमारे पास, यही इसीलिए मैंने वीडियो बनाया था कि मैंने नोटिफिकेशन जब देखा या व्हाट्सएप ग्रुप में मैंने देखा तो लोग बहुत सारे स्टूडेंट ने इसमें हेड हेडिंग किए हुए थे कि देखिए यहाँ पे इतना गड़बड़ी हुआ है और यहाँ हमारे पास EVIDENCE नहीं था, हमारे पास एक बड़ा सा EVIDENCE मिला है फ्रेंड्स। तो thanks. और आ, सबका साथ होगा तभी सबका समस्या का हल होगा फ्रेंड्स। और इसमें जितने भी पैसा वाले हैं, जो जिनका नंबर नब्बे तिरानवे आया है, उनको मालूम चल जाएगा इस बार। और फ्रेंड्स ये बस यही कहना चाहता हूँ कि सारे लोग पटना ज़रूर से ज़रूर आएँ और ये जितने भी EVIDENCE है उनको साथ में लेकर आएँ। और अभी से ही, आज ही अभी एनडीटीवी जितने भी नेशनलाइज न्यूज़ चैनल हैं उन सारे प्रवक्ता के पास ये EVIDENCE भेजिए, उनसे बात कीजिए। मैं भी बात किया हूँ, आप भी बात कीजिए, इससे मालूम चलेगा। जब आप सारे लोग बात करेंगे तो मालूम चलेगा कि कितना मतलब मैटर बहुत ही सीरियस है, क्योंकि वे लोग एक कॉल करने से मैटर को नहीं समझ पाते हैं, मतलब वो सीरियस नहीं लेते हैं। तो इसलिए सारे स्टूडेंट एनडीटीवी या जी न्यूज या जितने भी जी हिंदुस्तान है, जितने भी चैनल हैं, उन उनके पास, मीडिया के पास क्या कर रहे हैं, रिपोर्ट करें और ये EVIDENCE को भी दें। जब आप कॉल कीजिएगा तो वहाँ पे EVIDENCE मांगा जाए तो ये EVIDENCE जरूर मेल करें। साथ में उनके ट्विटर अकाउंट पर भी आप ट्वीट कीजिए। जितने भी स्टूडेंट हैं सारे स्टूडेंट ट्वीट कीजिए, एक स्टूडेंट को ट्वीट करने से कुछ नहीं होता है। साथ में तेजस्वी यादव के जितने भी अपोजिशन लीडर हैं उनके पास ट्वीट कीजिए, तब जाके इस मामला को को बिहार स्टेट पावर होल्डिंग कंपनी के जो एच आर है उसके पास पहुंचेगा। और हो सके तो अगर वो इंसान होगा तो वो एग्जाम को रद्द करेगा और इसका फेयर रिजल्ट जारी करेगा फ्रेंड्स। Thanks, यही कहना था। तो चलिए फ्रेंड्स हम पटना मिलते हैं फ्रेंड्स, ये लास्ट वीडियो है, उसके बाद हम पटना मिलेंगे, उसके बाद ही मेरा वीडियो जारी होगा। Thanks.